इसलाम आदंग या आदर्श उस्तक के लेखक स्वामी लक्षमिश अंताराचार्या ने पिछली किताब में कुरान की 24 आयतों को जिहादी बताते हुए इसलाम को आंतक से जोड़ा था अब अपनी ही किताब के जवाब में इसलाम को आदर्श बताया और सारवजनिक माफी मांगते हुए कहा की मुस्लिम विद्वानों के सुझाव के अनुसार मैंने सबसे पहले पेगंबर हजरत मुहमत की जीवनी पढ़ी जीवनी पढ़ने के बाद इसी नजरिये से जब मन की शुक्ता के साथ कुरान मजीद शुरू से अंक तक पड़ी तो मुझे कुरान मजीद की आयतों का सही मतलब और मकसद समझाने लिगा सत्य सामने आने के बाद मुझे अपनी भूल का हिसास हुआ कि मैं अजाने में भ्रमित था और इसी कारण ही मैंने अपनी किताब इसलामे का आतंकवाद का इतिहास में आतंकवाद को इसलाम से जोड़ा है जिसका मुझे हारते खेद है मैं अलाह से पेगंबर मुहम्मद से और सभी मुसलिम भाईयों से सार्वजानिक रूप से माफी मांगता हूँ पथा अग्यांता में लिखे वर बोली शब्दों को वापस लेता हूँ सभी जनता से मेरी अपील है कि इस्लाम एक आतंक वाद काईति हास उस्तक में जो लिखा है उसे शून्य सिंजी स्वामी लक्ष्मी शिंकाराचार्या की पुस्तक इस्लामागंग या आदर्श इंटरनेट में हर तरफ मिल जाती है वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी लिन दिया गया है रामपुर के साहिद अब्दुल्ला तारिक साहब की ओफलाइन किताब गवाही और डॉक्टर असलंग कास्मी साहब की ओनलाइन किताब जिहाद या फसाद पर इस विशेवर बहतरीन किताबे हैं अलग हटके वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें